सपने में पित्रों को देखना या सपने में अपने मृत प्रईजनों या पित्रों को देखना एक बहुत ही कीमती सपना माना जाता है जो की जीवन में चल रही और घटित होने वाली बहुत सी बातों की और संकेत करता है जिसको सपने की विभी नवस्थाओं के मात्यम से सही स से समझा जा सकता है जैसे अगर कोई सपने में अपने पित्रों को बहुत ज्यादा खुस देखता है तो यह सपना जीवन में आने वाली खुस हाली और मिलने वाली प्रगती और सफलताव की ओर ही संकेत करता है और अगर कोई सपने में अपने पित्रों को कोई इक्छा पूरी करने के लिए कहते हुए देखता है या कोई काम करने के लिए कहते हुए देखता है तो आप पित्र पक्ष या स्राद में उनके लिए कोई पूजा पाठ आधी करा सकते हैं जिससे फिर वे आपके सपने में आना बंद हो जाएंगे और अगर कोई सपने में अपने पित्रों को नाराज, दुखी या कुसा गरते हुए देखता है तो यह सपना आपको किशी तरह की चेतावनी देने का ही काम करता है जिसमें हो सकता है कि आपने हाल ही कोई नया काम आदी करने का निश्चे किया हो तो उसमें कोई बड़ी कमी अभीर हो सकती है जिसको सही करने के लिए आप अपने इस काम के बारे में पूर्ण विजार कर सकते हैं तब ही आपको जीवन में मन चाहे परिणाम देखने को मिलेंगे और अगर कोई सपने में अपने पूरवजो या पित्रों को कुछ देते हुए देखता है तो यह सपना भी काफी अच्छा माना जाता है और यह सपना किसी काम में मिलने वाली निश्चित सफलता की और संकेत करता है और अगर कोई सपने में एक हिसाद बहुत सारे पित्रों को देखता है तो यह सपना कुछ जादा अच्छा नहीं माना जाता जिसके बुरे परभाव से बचने के लिए आपको अपने भगबान से खुद के और अपने परिवार के लिए मंगल कामना की प्राथना करने चाहिए और अगर कोई सपने में किसी पूरवज को बिमार देखता है तो यह सपना भी काफी अच्छा माना जाता है और अपने रास्ते में आने वाली मुसीबतों और खत्रे के पूरी तरह से टल जाने की और संकेत करता है और अगर कोई सपने में पित्रों को हसते हुए या मुस्कराते हुए देखता है तो यह सपना घर परिवार में बढ़ने वाले सुक सम्रद्धी की ओर तो संकेत करता ही है साथ ही यह सपना आपके रुके हुए कामों के भी जल्द ही पूरा होने की और संकेत करता है और अगर आप सपने में अपने पित्रों को कुछ खाने के लिए देते हैं या आपके पूरवज आपको कुछ खाने के लिए देते हैं तो दोनों ही कंडिशन में यह सपना बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है और घर परिवार में किसी मांगली कार्या के संपन्न होने की और संकेत करता है और अगर कोई सपने में बार बार ही अपने पित्रों को देखता है तो यह सपना अपने पित्रों के लिए किसी तरह की पूजा पात कराने की और इशारा करता है और अगर कोई सपने में अपने पित्रों को कुछ मांगते हुए देखता है या अपने पित्रों को बहुत ही ज़्यादा देन हीन अवस्था में देखता है तो यह सपना आपको कुछ दान पुन करने और जीवन में थोड़ा उदार बनने की और भी संकेत करता है क्योंकि ये दोनों काम आपको बहुत सी मुसीबतों से हमेशा ही बचाए रखेंगे